व्लोगों के क्यों ठरकते हैं यह देखों क्या जबरत्य सा करने के आई जदिक नहीं वेख व्लोग आज है इद मिलादुन नभी का में जो पोस्कॉन कर दिया ता दिन वो है मतवाद जूलूस निकलने वाला है व्लोग में विश्करी दिया था वन सेकेंड है इद मिलादुन नभी और मैंने इस तरह किसे रैटी हो गई हो देखो इस तरह से मैंने अपना गाउन पहना है यह देखे यह है मेरा आज का आउटफिट मैं जा रही हूँ डॉक्याड रोड वह वाला देखने क्योंकि हमेशा म है और आप लोग दिखाते रास्ते में चाहते जाते कि सजावत रास्ते में कैसे कैसे दिख रही है और वहां पर कैसी रॉष्णी होगी क्योंकि डॉक्याड का मुझे देखने के लिए बहुत जाधाए एक्साइट्मेंट है सो चली चलते हैं इस आटो में मस्त कवाली लगिए गाइस तो वो इन जॉय करते करते मैं जा रही थी और बात में देखा इतनी जादा ट्रैफिक तो इसी ट्रैफिक को मतलब हम आगे और नहीं देखना चाहते थे इसे लिए ये जो आईल अव कौसा का जो आगे एमेम वैली से रास्ता जाता ह तो मैंने आप लोगों को भी बता दू और मुझे ट्रैफिक तो मली New Bali नीकला ही नहीं था त इसे लिए रास्ता साफ था लेकिन जैसे जैसे हम आनके जा रहते हैं भीड जो नजर आ ही रहती और ये स्टेज वागेरा भी बहुत प्यारा लग रहा था अच्छा डेकोरेशन था लेकिन इसमें काफी पैसे भी खर्च हो जाते होगे पता नी फिर भी सब इस चीज के करने के लायख है इसलिये कर भी रहे हैं तो करते हैं इंवस्ट और यहां पर देखिए फिर हमें थोड़ी थोड़ी भीड और नजर आ गयी है संजय नगर पता ने क्या क्या बोलता है समराट नगर संजय नगर वहाँ पर भी हमें नजर आ रही थी भीड फ्लैक्स जो है बहुत बड़े बड़े इस बारी लेकर दीखे मुझे बहुत लोग फिलिस्तीन का भी बहुत बड़ा फ्लैक लेकर था यहाँ पर लोगों ने और संजय नगर का और फिर यहां से हम आगे आगे निकल गए और मौसम भी बहुत जादा सुहाना हो रहा था अच्छा हो रहा था इस टाइम पर थोड़ा बहुत क्लियर मिल गया रोड वरना वो भी नहीं मिलता यहां पर तो बहुत सारी लाइटिंग आइटिंग रात में और फिर रेलवे स्टेशन के पास भी मुझे जशन मनाते हुए बहुत लोग इद मिला दुन नभी मनाते हुए नजर आए फ्लाइग लेकर यह देखिया आप लोग भी तो मैंने थोड़ा सा रुख कर इन लोगो को भी रिकॉर्ड किया कि काईस करने हैं यहाँ पर स्टेशन पर उपापर अपने देवाना भी बिल्कुल शुरू होने वाली हो और मैं पाउच गई हूँ स्टेशन यहाँ से वे मैं जद्यदी जारी हूँ डॉक्याड मैंने टिकेट ले लिए है आज एचके लिटर भी बन रहे हैं बड़े हैं इस बैटना पसंद है विगोज मुझे इसके अलावा सफोकेशन होती है फिर भी मैं ट्राय करती हूँ बैटने का और यह हैं पंदरा रुपे की सिर्फ फर सिर्फ पंदरा रुपे की लोकल की टिकेट एक यह दो स्टॉप के लिए तो फाइफ रुपीस से ही लोकल की टिकेट जो स्टार्ट हो जाती है और मेट्रो लाइन जो है वो नवी मुमाई की शुरू हो चुकी है और घाटको पर से भी मेट्रो पहले से ही है so yes मैं पहुच चुकी हूँ यहाँ पर सेंडिस रोड यहां से मैं चेंज करूँगी गाइस तो मैंने चेंज कर लिया है ट्रेन डॉक याड के लिए हमेशा गाइस यह जाती है उपर से तो यहाँ से इसकी पहचान होती है कि हां में ये वाले ऊपर वाले स्टेशन जाना है रहा है डॉक्यार्ड रोड स्टेशन वाहल क्या है देखने मिलेगा वाँ कि मैं माइक यूज करना स्टार्ट कर लिया कि मैं आउट्डोर में हो आज बहुत ज्यादा बाहर शोर रहेगा इसलिए मैं माइक यूज कर लिए तो मैं अभी डॉक्यार्ड रोड स्टेशन पर हूं और जा रहे हूं आगे चलते हैं यह देखना गाइस यह हम नवानगर की सा अभी जा रहे हैं सेंडर्स रोड फिर जा रहे है क्यूंकि वहाँ से फूरा स्तार्ट व मेरे फ्रेंड का कहना हुआ होता है इतना बढ़ा दिखना लहां फसे का तो नहीं है तो यह आई किसी उसमें दिखाता है का कैसे माइक लेगा है जब नहीं पढ़ रहा है इसको लगा लो क्या लगा रही हो तो इतना ज्यादा नहीं आ रहे है यह गिरेगा यह तो कोई नहीं ठीक है चेक कर लेते हो अब ही तो जाइस अभी हम है डोंग्री में वो था डॉक्याड नवानगर वगेरा वगेरा जो भी और यह है डोंग्री डोंग्री में एंटर हो चुके हैं और अभी हम आगे जो जुलू से वो देखने जा रहे हैं यह तेके गाइस कितने क्यार लग हुए हर यह यह सदीक जा कर देख्ते हैं यहां से नजदीक जाकर देख्ते हैं को यहां kap क्या मालो सिक्योरिटी भी बहुट यहां देख न यह देखे सिक्यूरिटी यहां से स्कार्ट हो गया ना ओके चलिए सिर्फ यह देखे गाइज इतना फ्यारा लग रहा है और यह है यह बोर्ट मावे शुहादा बच्चे भी निकल चुके अपने उस पे जुलूज में यह कौन सा वो है सियद हादी अब्दुर रह्मान शाह कातरी यह दरगा है नहीं है दो तीन साल पहले देखा था तो इस बिल्डिंग का काम चालू था और आज देख रहें यह बिल्डिंग इतनी प्यारी लगए पुरी रैडी है कुछ ज़्यादा भीड़ा भी नजर नहीं आई ती अभी शुरू नहीं हुआ था तो सब जाते ले दिख रहें रुका हुआ कोई नहीं है यह फायर बिड़ेड आगे है अपरहन हुंबई महानगर पाली का यह मेमन बाड़ा अगनी इसमन पेंडर है मगरी बोने वारी अभी हमें भी ठैरना होगा कई तो यह देखे काईज यह है है हुटबे कोकन मगरूम अनी मानी इस अब देखे मेरे से अप्छा से जाना है यहां से पूरी बेड़ आ रही है और यह देखके मेरे से ज़िए शुरू हो गए है तो आगे है इस इधर से बाफ देखते साथी मेरे तो इक्नम बीड़ेड शुरू हो गई और मैं चाह रही थी देखने के लिए शुरू सीधा जा रहे है अच्छा सीधा जा रहे है तो अप्राइट शुरू हो गए है वह है कि अच्छा पार शुरू है तो अच्छा फेंडी मसार का पर घॉड़ गाइड इयाओ पेरी आवाज आए इस अच्छा आप का रहे है। जाने को ज्यादा भीर लग गई है तो आपरे चैचे चैचे यह नियून भी जाए है माइक लगा के मैं भी मुल जाए है जो लोग डेकॉरेशन तो हमने जो पिसले ब्लोग में पिछाया था है गईजी की तो त्यारा है तो पूरी पीर सारा मेरे को देख बहुत प्यारा बनाया है यह पिछले व्लोग में आप लोग ने खाली देखा था पिछले व्लोग में आप लोग ने जो बच्चे को मालूम है वह बच्चा यहां पर आजा फॉरब यह देखे गाईस यहां पर सब पानी जलती रह एक सब बाता जा रहा है कि अधर पिछले लेगे लाटी श्यास लगें लेकिन आप इमें क्यां होगे इस तक अल्ड़ेटी खड़े तो अम्य कैस्टे देखना माशालला गाईस यह वाला इतना कलरफुल इतना प्यारा एक दम अच्छा रौनक वाला था सीरियसली सबी अच्छे थे वैसे इन्होंने यहाँ पर इंतिजाम भी लगाया था देखे वड़ा पाउ वगयरा पता नहीं कया थो था वड़ा था है पता नहीं क्या था पाउ के साथ मुझे नहीं पता था कि मिरी आवाज रिकोर्डी नी हो रही है तो मैं वहीं बता रही थी कि खाने पीने का पुरा जादा गर्दी भी थी बट वो ना एक तरीके में इन्होंने लगाया था वॉलिंटियर्स खड़ेते तो बहुत अच्छा लगा मुझे देखका तरीका कि यहां पर डोंगरी में इतना अच्छे से चलने भी मिल रहा था ऐसे भी नहीं था कि किसी के बीच में गैपी नहीं बन अट बनाकर एकदम से तो ऐसे क्यों करते हो आप लोग मतलब मैंने समायल दी तो उसने स्मायल भी नहीन दिया एकदम से इत्रा के चले गए तो मेरे समझ में नहीं है सब ने लगाया है भई बचों ने बड़े ने लड़कों ने और एक लड़की ने लगाया तो इतना क्यों फेस पे मतलब ऐसे गूरने लग जाते हो देखो मैं तो यही बोलूगी गाईस मुझे कोई बुरा तो नहीं लगता लेकिन मैं यही क्योंकि अभी जब देख रहे कि इतने सारे लोगों के बीच में कोई कैमरा ले लेके चल रही है कार्टून की तरह या कुछ भी समझो तो लोगों को लगता होगा कि अरे हम भी तो क्या दो रहे है इसके इंदर तो फिर आगे मैंने यह देखा हो माई गॉड यह बहुत प् बढ़ रहे थे यह कोई भाई साब थे तो इन्होंने कवाली पड़ी स्टेज था अच्छा खासा सरकार नाम से और यहां आगे आगे हम बढ़ते जा रहे थे देख रहे थे आगे और कोई देखने मिले इसका बिल्कुल जो ऑपोजिट रोड था वहां पर भी डेकोरेशन थी हम वहां नहीं जा पहे थे यहां पर बीच में डिस्प्ले लगा हुआ यहां पर वारिस पटान आयते कुछ खिलाफत साइट का कई का था यह खिलाफ मेल पता नहीं क्या था मुझे समझ खिलाइब करें तो यहां पर जो है यहां पर बटरा था जूस वगेरा तो सब नस्दीक जो थे वह ले पा रहे थे जूस वगेरा और जो दूर थे उन्हें फैक के देना पढ़ रहा था विचारों को तो फिर इसलिए सब जो है अपना जूस वगेरा लेने के लिए खड़े थे हम तो फिर वाँसे रिटर्न होने लगे तो हमने लिया इनी धक्के वगरा लगना तो यहां पर नॉर्मल अगर आप ऐसे जाओगे इतनी भीड में तो यह तो फेस करना ही पड़ता है पड़ेंगा और मेरी फ्रेंड फिर मुझे खो गई मिली नहीं रहती तो मैं उसको पास रिकॉर्ड ही नहीं हो पाई और वैसे भी कॉपी राइट आ ही सकता है तो वैसे भी रिकॉर्ड नहीं हो पाया लगी तो यहां पर काफी भीड नजर आने लगी फिर रिटर्न होते टाइम देखे कितनी जादा वीड़ो माई गॉड अभी आडिटिंग में में देख र वो निकली रहा था कुछ टाइम बात से भी तो गाईज हमना यहां से अंदर जाने के लिए खड़े थे तो मैंने सुचा आप लोगो को यह पटा के फोटते वे वापस से दिखा दू अपने चैरे के साथ उपर उपर देखकर मैं बताई रही थी तो हमना एक क्लीनिक जा र होगें तो फिर हम जैसे अंदर एंटर किये ना तो हमने यहां पर यह गाड़ी सजी हुई देखी जो के बहुत ही अच्छी लग रही थी फूलों से सजी हुई थी फूर्स टाइम मैंने यह दर्गा देखी थी इस गली के अंदर अब्दुरह्मान शा बाबा दर्गा क्यों बहुत क्राउड है गाइस बापर यह क्या हो रहा है यह क्या हो रहा है अब यह जाना है है डाइस वलकम बैक तो मुझे आते आते पूरे ग्यारा बजगे घर पे और मैं पूरा वाक करके आई हूँ 40 minutes walk करके आई हूं तो 50 minutes मैं पुरा walk करके आई हूं and अच्छा लगा क्योंकि मेरा weight भी कम होगा तो मुझे जादा पता ही नहीं लगा इतना fast fast में आई हूं आई हूं आगिन के ज़से जब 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 करके नहीं समझ के लेना चाहिए आप लोग भी okay so guys हो गया मेरा भी आज का व्लॉग यही था कैसा लगा आप लोग को ज़रूर बताना comment section में और अगर अच्छा लगा तो like share and subscribe कर दो channel को चैनल पर नहीं हो तो notification bell को भी on कर दो otherwise मैं अब खाना खा करके आराम करूगी अगर मेरे उस चैनल पर से कोई यहां पर मेरा व्लॉग देख रहा है तो सुन लीजिए मेरा reaction वीडियो भी आने वाला है मैंने setup ready कर दिया बर्स यह है कि मैं उसके लिए भी start नहीं किया मैंने बैठा नहीं क्यूंकि बहुत जादा yellow dollars copyright और ब्लॉक वीडियो रिमुव वीड तो देखो content तो वीडियो में निकाली जाता है मैं अपनी memories के लिए व्लॉग बना रही हूं मतलब जैसे daily में मतलब कहा कहा जा रहे हूं मुंबई का आप लग में बोला तो जब मैं डैली में थी कि आप Mumbai को तो तो इसलिए मैं मुंबई में हूँ तो मैंने सोचा कि मैं काफ